हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं jhula. jhula कैसे बनता है, क्या क्या उसमें लगता है, ये देखिए हार्ट शेप रिंग में हम jhula बनाने जा रहे हैं। तो ये दो रिंग लिए हमें आठ आठ नंबर की, आठ आठ नंबर की दो रिंग ली है। और ये हैंग करने के लिए तो हम जैसी भी रिंग ले सकते हैं, पाँच पाँच मतलब लास्ट हम पाँच तक ले सकते हैं, पाँच भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं, तीन भी ले सकते हैं। तो दो नंबर की हैंग करने के लिए ली है। और इसमें ये दो कलर का jhula बनाने जा रहे हैं हम। ये दो कलर का वायर लिया, क्रीम कलर, पिंक कलर, और इसमें बैल्स मोती, ये बैल्स है इसमें, और ये मटका शेप में मोती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये धागा कट के मैंने सबसे पहले इसमें आठ धागे लगेंगे, तो आठ धागे पूरे आठ लगेंगे। तो चार क्रीम कलर के, चार इसमें पिंक कलर के ये धागे मैंने ले लिया, तीन तीन मीटर का कट किया है। और सबसे पहले इसमें डाल के तैयार करेंगे हम छोटी वाली रिंग में। ये तो फिर लास्ट में ये हैंग करने के लिए छोटी वाली रिंग में डालेंगे, ये लास्ट में लगेंगे नीचे टैडी बैठाने के लिए। अभी देखिए फ्रेंड, इसमें आठ ही वायर हम डाल के तैयार कर दिए, चार ये पिंक कलर के और चार ये। तो अभी क्या करना है इसको हम देखिए इस तरीके से इसमें रस्सी सी रस्सी सी बनाएंगे। हैंग करने के लिए सबसे पहले इसमें रस्सी बनती है, तो ये तीन रस्सी हम बना के तैयार कर दिए, तीन है तो चौथी रस्सी हम बनाएंगे। तो इसको कहीं भी ऐसे हैंग करके ऊपर भी हम बना सकते हैं, अंगूठे में भी हैंग करके बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से चार वायर का डबल करके चार हो जाते हैं, तो इस तरीके से नोट्स लगते हैं। तो ये देखिए नोट्स लगाने का तरीका ये ऐसे, एक हमने पिंक कलर का वायर ले लिया और एक ये क्रीम कलर का। तो ये इस तरीके से देखिए नोट्स लगाएंगे ऐसे। इसमें ऊपर कुछ नहीं डिजाइन बनती, बस मोती डलते हैं। और ये इस तरीके से नोट्स नोट्स लगा के हैंग करने के लिए चार रस्सी, जैसे झूले को हम हैंग करते हैं ऐसे, ये पांच नोट्स लगाएंगे। पांच नोट्स के बाद में हम इसमें मोती डालेंगे। मोती डालना भी मैं बताऊंगी। अभी देखिए इसमें पाँच से छह नोट्स लगा दिए। नोट्स लगाने के बाद में ये दोनों से नोट्स लगा रही, दो वायर हमारे दो वायर जो बीच में है इसमें हम ये मोती डालेंगे। जो मटका शेप में मोती लिए थे, तो ये दो वायर में मोती डालना है, ये इस तरीके से, तरीके से ये मोती डालने के बाद में हमें फिर से नोट्स लगाना है ऐसे।
तो इसी तरीके से पूरी जितनी हमें इसमें लेंथ देनी होगी, इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। फ़र्स्ट में हम छः नोट्स लगा के फिर मोती डाले हैं। आगे हम छः, सात, आठ, नौ, दस ऐसे कितने भी नोट्स लगा लगा के इसमें मोती डाल सकते हैं। तो इसी तरीके से रस्सी पूरी बना के तैयार करेंगे और जो वो हार्ट शेप में हम रिंग लिए थे वो नीचे हैंग करेंगे रस्सियाँ तैयार करके। अभी देखिए जैसे कि हम इसमें आठ धागा डाले थे तो इसमें चार रस्सी बन के तैयार हो गई। चार रस्सी बनने के बाद में हमें क्या करना है, जैसे कि हार्ट शेप में हम रिंग लिए थे तो इस रिंग में वायर डालेंगे। हम अभी ये पूरी रस्सी कंप्लीट करने के बाद में रस्सी हम इस तरीके से कंप्लीट करेंगे, दो छोटी मतलब जो बीच वाली रस्सी है इनको थोड़ी कम छोड़ दे एक एक मीटर की, और इसको हम डेढ़ मीटर की कर दिए। जो साइड वाली है जो डेढ़ मीटर की, इसको बाद में वो रिंग में हैंग करेंगे। तो ये रस्सी तो हैंग करने के लिए हमारी तैयार हो गई। तो अभी हमें क्या करना है, जो ये रिंग लिए थे हम हेडसेट की ये डालने के लिए, तो इसके लिए हम वायर काट के तैयार कर लिए कितना, सोलह। ये पिंक दो कलर का बना रहे हैं तो आठ ये आठ ये सोलह वायर कट करके तैयार कर लिया तीन तीन मीटर के। तो चलिए इसमें हम एक रिंग में एक ऐसे एक ऐसे, तो पूरी मैं बता दूंगी, तो इसमें डाल के तैयार करेंगे, डबल कर करके इस रिंग में पूरा वायर डाल के तैयार। अभी देखिए इसमें हम सोलह वायर डाल के तैयार कर दिए, पिंक कलर के चार इधर कर दिए, चार इधर कर लिए, और क्रीम कलर के आठ वायर हम बीच में ही डाल दिए। तो ये बीच सेंटर में इसमें रिंग में हम डाल के तैयार कर दिए इस तरीके से। तो हमें अभी क्या करना है, चार वायर इधर करना है और चार वायर इधर करना है, और ये बीच वाला एक इसका और एक इसका वायर लेके पहले सबसे पहले एक इधर हम मोती डालेंगे।
टोपी डालो।
ये देखिए मोती डालेंगे सबसे पहले, और मोती डालने के बाद में हमें क्या करना है, इसमें एक लाइन सब में नोट्स की लगानी है सब में। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसमें नोट्स लगाएंगे। पहले मोती वाली में बीच से स्टार्ट कर देते हैं। ये इसमें एक नोट्स लग गया ऐसे। तो अब हर वायर पकड़ पकड़ के इसमें एक एक नोट्स लगा देंगे। ये देखिए दो नोट्स लग चुके, और इसी तरीके से हम इनमें लगाएंगे। अब डिजाइन तो इस रिंग में ही घेरेंगे हम।
अभी देखिए एक साइड में हम इसमें पाइपिंग लगा के क्रीम क्रीम कलर वाले वायर की पाइपिंग लगा के तैयार कर दिए। जो ये बीच सेंटर से हम वायर लिया था ये वाला, तो अब इस साइड में भी इसी तरीके से हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे, ऐसे जैसे इस साइड में लगाए इसी तरीके से। ये बाहर वायर है तो ये एक वायर में लेके हम पाइपिंग लगा के ये अंदर ले लेंगे क्रीम क्रीम वाला पूरा वायर ऐसे। अभी देखिए दोनों साइड से एक क्रीम कलर के वायर की हम पाइपिंग लगा लिए। पाइपिंग लगाने के बाद में हमें इसमें डिजाइन देने के लिए क्या करना है, सबसे पहले ये बीच के चार वायर पकड़ने, चार वायर पकड़ने के बाद में हमें इसमें नोट्स लगाना है। एक बॉक्स सा बनाएंगे हम नोट्स लगा के, तो इसमें एक डिजाइन बनेगी बैक साइड, झूले के बैक साइड में ये ऐसे। देखिए इसमें एक नोट्स लगा दिया तो दो वायर इधर छोड़ देना है, दो वायर इधर, अरे इधर वाले वायर फिर से इसमें हम ऐड करेंगे ऐसे। ये देखिए इस साइड हम एक नोट्स और लगा दे, इसी तरीके से हम इस साइड भी एक नोट्स और लगाएंगे। ये देखिए तीन नोट्स लग चुके हैं, तो फिर से हम इसके बीच में चार नोट्स पकड़ के, ये तीन नोट्स के बीच में चार नोट्स पकड़ के, ये चार वायर पकड़ के और फिर से नोट्स लगाएंगे ऐसे। ये ऐसे चार नोट्स लगने के बाद में दो दो बच गए, तो फिर से हम ये साइड वाले वायर इसमें ऐड कर लेंगे ऐसे, ये इस तरीके से देखिए। ऐसे। अभी इस साइड भी नोट्स लगा देंगे हम।
अब फिर से हम ये बीच में गैप हो गए, दो नोट्स लगेंगे इनके गैप में, ये इस तरीके से।
हाँ यहाँ पर भी बैठा हूँ बैठा हूँ। हाँ हाँ मेरा मेरा बड़ा।
अभी देखिए इसमें हम ये चौकोर से इसमें नोट्स लग के तैयार हो गया। इसमें ये वायर छोड़ देना है क्योंकि इसमें इसकी भी हम पाइपिंग लगाएंगे। ये वायर छोड़ने के बाद में हम जो ये एक वायर बच रहा है इसमें हम अंदर इसमें बॉक्सा बनाएंगे, तो इसकी पाइपिंग लगाएंगे ये इस तरीके से,
तीन फीट, चार फीट, लंबाई छह फीट, पाँच फीट। और मरने वाले का तो जाके बोल दो बस मर गए। कपड़े वाला भी नहीं पूछेगा कि कितना लंबा था, उसको मालूम है पहले से, उसने काट के पहले ही दे दिया। अब यहाँ तो नाप भी उसके पास में है, कितना चतुर है कपड़े वाला। तुरंत किसी ने नहीं पूछा रेमांड का है।
ये ऐसे।
हमारे काका जी तो बिना रेमांड के नहीं मिलता, अब इसको रेमांड का कपड़ा दुकान वाला बोलेगा ले जा ले जा, ये है बोले। तो मटकी लाया, तो मटकी वाले से पूछो कौन सी कंपनी।
देखिए बीच सेंटर तक हम इसमें पाइपिंग लगा दिए। देखिए यहाँ से वायर लिया था, ये यहाँ तक इसमें पाइपिंग लगा दी। इसी तरीके से इस साइड में लगाएंगे और फिर ये वायर इसमें ऐड करेंगे। अभी देखिए इसमें ये एक बॉक्स बन गया और इसकी भी पाइपिंग जो ये एक धागा बच रहा था इसमें शुरू से स्टार्टिंग से करे थे वही वायर है ये। इसमें ये पाइपिंग ये पिंक वाले भी निकाल दिए। तो अभी हमें क्या करना है, ये पाइपिंग निकालने के बाद में जो बीच में दो वायर है इसमें एक मोती डालेंगे हम, ये इस तरीके से
श्रीमती मंजुला यादव जबलपुर से आई है, बैठी हो तो हाथ हिलाइए।
ऐसे इसमें ये डाल के एक बॉक्स इसके नीचे जस्ट ऐसा ही बॉक्स में हम फिर से बनाएंगे।
श्रीमती मंजुला यादव
तो मोती डालने के बाद में हमें क्या करना है, एक वायर ऐसे इधर लेना है और एक इधर के लिए छोड़ देना है। तो ये जितना भी क्रीम कलर का वायर है इसकी पाइपिंग लगाएंगे हम इसी तरीके से। और पाइपिंग लगाने के बाद में हम इसमें
मेरा भाई
नोट्स भी लगाएंगे, जैसे ऊपर बॉक्स बनाया है उसी तरीके से सेम बॉक्स ये नीचे बनाएंगे।
इतना बड़ा विश्व है, इतना बड़ा भारत की भूमि है, कहाँ कहाँ ढूंढते।
प्रत्येक जगह पर ढूंढा, हर जगह पर कंप्लेंट करी,
मैंने आखिर पहन लिया।
हार गए।
आहा। एक
आखिरी में शिव महापुराण की कथा सुनते।
बना
देखिए इस तरीके से दोनों अभी देखिए जैसे ये बॉक्स बनाए थे उसी तरीके से हम ये बॉक्स बना दिए और ये बीच में पूरा वायर लेके और ये नोट्स लगा दिए। और जैसे कि ये वायर यहाँ से स्टार्ट हुआ था तो ये ठेठ तक इसी में पाइपिंग लगेगी। तो इसमें देखिए एक मोती डाल दिए हम। मोती इसमें बड़ा भी डाल सकते हो, छोटा भी डाल सकते हो। मोती डालने के बाद में हमें क्या करना है, देखिए इसमें पाइपिंग लगानी है इस तरीके से। देखिए ये तो अंदर चला जाएगा, इसकी पाइपिंग लगाएँगे हम तो ये इसका बैक साइड का झूले का फ्लावर सा बन के तैयार हो जाएगा डिजाइन। ये देखिए एक वायर की लग गई पाइपिंग। इसी तरीके से हम इसमें जितना भी वायर है इसमें पूरे की पाइपिंग लगा के और पूरा ये फ्लावर सा बन जाएगा, ये ऐसे। ये देखिए इसी तरीके से हम देखिए इसमें यहाँ तक पूरी पाइपिंग लगा दी तो इधर तक लगाएंगे पूरी पाइपिंग। इसी तरीके से इधर तक पूरा वायर ऐड कर देंगे इसमें। अभी देखिए फ्रेंड ये डिजाइन पूरी कंप्लीट होगी। कंप्लीट होने के बाद में जो ये वायर बचा है तो इसको हम पहले इधर हैंग करेंगे। इधर हैंग करने के बाद में फिर इसमें दूसरी रिंग अटैच करेंगे। तो इससे पहले हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा थोड़ा लूज छोड़ के एक एक नोट्स लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ऐसे मतलब सटवा नहीं लगाना है नोट्स, इसमें थोड़ा थोड़ा ऐसे लूज छोड़ के इस तरीके से। ये ऐसे इस तरीके से इसमें एक लाइन पूरे नोट्स की लगेगी, फिर इधर एक नोट्स और लगा के दो नोट्स लगा के फिर इसमें अटैच करेंगे हम।
चलो कर दिया।
<laughs> अभी देखिए नोट्स लगाने के बी शेप में इस तरीके से हम नोट्स लगा दिए। तो इसमें अब ये पूरा वायर इस तरीके से हम हैंग करेंगे, ये इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से पकड़ना है इसको और हम सबसे पहले एक वायर का इसी में से निकालना है ऐसे, इसी में से निकालने के फिर सेकंड बार निकालना है इसी में से। तो इसमें ये पाइपिंग लग जाती है ये ऐसे। तो ये जितना भी वायर है इसको हम इसी में इस तरीके से हैंग कर देंगे। फिर दूसरी रिंग इसमें अटैच करेंगे। थर्ड शेप में दो रिंग लिया था हमने।
ये देखिए इसी तरीके से पूरा वायर इसमें अटैच कर देंगे। अभी देखिए इसको पूरे को इसमें कवर कर दिए हम अच्छे से। कवर करने के बाद में अच्छे से फिनिशिंग आ गई। इसके बैक साइड का फ्लावर है ये। तो हमें क्या करना है, ये सेकंड रिंग ऐसे ये झूले में ऐसे हम जॉइंट करेंगे इसको, ये इस तरीके से रहेगी। तो इसको हम कैसे जॉइंट करेंगे, देखिए इस तरीके से पकड़ना है। और पकड़ने के बाद में ये रिंग जैसे उसमें पाइपिंग लगाई है इसी तरीके से हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। ये ऐसे देखिए एक बार हम इसको ऐसे बिल्कुल अटैच कर दिए ये इस तरीके से, और फिर सेकंड बार हम इसी में से इसको ऐसे निकालेंगे, ये ऐसे, फिर खींच के बिल्कुल पास कर देंगे। तो इसी तरीके से हम इसमें ये पूरा वायर जितना है जिसमें ऐड कर देंगे और फिर इसमें जो टैडी रखेंगे उधर डिजाइन बनाएंगे ये ऐसे। देखिए तीन धागे, तीन वायर मैंने इस साइड का और तीन इस साइड का, क्योंकि इसमें दोनों बराबर पहले कवर करेंगे। ये इस तरीके से देखिए ऐसे, ये ऐसे, फिर ये ऐसे हो जाएगी जॉइंट इसमें। और ये झूला हम फिर इसमें इसके अंदर भी डिजाइन बनाएंगे, ऐसे नहीं बनाएंगे अंदर तो इसमें नोट्स ही लगाएंगे, क्योंकि डिजाइन तो बैक साइड में दिखेगी, आगे तो हम इसमें टैडी बैठाएंगे। अभी देखिए अच्छे से ये अटैच हो चुकी है। होने के बाद में ये अपना आप इसमें ये बैठाने का बन गया, ये बैक साइड बन गई। तो हमें क्या करना है, ये वायर बच रहा है इसमें डिजाइन कुछ ना देनी अंदर, थोड़ा थोड़ा इसमें लूज छोड़ छोड़ के हमें ये नोट्स लगाना है। देखिए इतनी लूज छोड़ छोड़ के, और ये सिर्फ इसमें नोट्स लगाना है। तो नोट्स तो हम किसी भी तरीके से ये इस तरीके से लगा सकते हैं ऐसे। देखिए इतना इतना लूज छोड़ के, क्योंकि इधर तो हम टैडी बैठाएंगे तो टैडी बैठाएंगे तो इनके नीचे ही दब जाएगी, तो नोट्स इसमें जाली सी जाली सी बन जाएगी और फिर इसमें हम बैठा सकते हैं। अभी देखिए जैसे कि ये नोट्स लगा के हमें नोट्स लगा के तैयार कर लिए। नोट्स लगाने के बाद में हमें क्या करना है, जैसे कि बीच सेंटर से वायर लेना है इस तरीके से, और जैसे कि हम रिंग अटैच करते हैं उसी तरीके से इसको अटैच करेंगे ऐसे। देखिए ये बीच सेंटर से स्टार्ट करेंगे क्योंकि बड़ा छोटा नारा बिल्कुल भी, ये ऐसे। अब जितना भी वायर है इसको हम इसी तरीके से अटैच करेंगे इसमें, ये ऐसे। देखिए बीच सेंटर से स्टार्ट कर रहे हैं तो इधर का भी इधर का भी पूरा वायर हम इसमें अटैच कर लेंगे।
अभी देखिए नोट्स लगा के बैठने के लिए टेडी अच्छे से फिनिशिंग से आ गया और ये पीछे की रिंग ऐसे हैंग हो ही गई। तो हमें इसमें जो सामने डिज़ाइन बनती है वो डिज़ाइन बनाएँगे अब। तो सामने जो डिज़ाइन बना, बनती है वो डिज़ाइन बनाएँगे। और डिज़ाइन बनाने का तरीका है छोटी छोटी डब्बी डब्बी सी बनाएँगे हम इसमें। तो डब्बी डब्बी सी बनाने के लिए हमें क्या करना है, जैसे कि ये चार वायर, ये तीन वायर इधर छोड़ना है और इस वायर में हम पाइपिंग लगाएँगे। पाइपिंग लगाते हुए ये बाहर का धागा अंदर लेंगे, ये इस तरीके से। ये छोटी छोटी सी डिब्बी सी डिब्बी सी इसमें डिज़ाइन बनाएँगे हम। ये देखिए तीन वायर इधर का अंदर ले लिया मैंने और इसी तरीके से ये धागा लेके इधर के तीन वायर इस साइड में अंदर ले लेंगे। ये देखिए छह वायर इसमें अंदर हो गए, तीन इधर से तीन इधर से, तो छह वायर अंदर हो गए। तो हमें क्या करना है, इसमें छह का छह के नोट्स लगाना है। ये इस तरीके से दो वायर इधर लेना है, दो इधर, तो एक इसमें नोट्स लगाएँगे। पहले इसमें बीच सेंटर में मोती डालेंगे एक। ये देखिए इसमें बीच सेंटर वाला दो वायर लेके और इसमें हम ये मोती डाल देंगे। ये मोती डालने के बाद में हमें क्या करना है, दो वायर इधर से दो दो पकड़ के और एक नोट्स लगाना है इसमें ऐसे। ये देखिए इस तरीके से। अब ये नोट्स लगाने के बाद में जो ये वायर में पाइपिंग लगाए ऊपर, इसी ही तरीके से हम ये नीचे वाले वायर की बाहर निकाल देंगे। अब ये तीन तीन वायर ये ऐसे, ये देखिए तीन वायर हम बाहर निकाल दिए। इसी तरीके से इस साइड में तो इसी तरीके की ये डिब्बी सी डिब्बी सी बनाएँगे हम। ये फर्स्ट में चार, एक लाइन में चार यहाँ तक, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, ऐसे बी शेप में बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए डिब्बी सी बन गई। इसी तरीके से अभी हमें अगली डब्बी बनाएँगे। अगली डब्बी में भी क्या करना है, तीन इधर छोड़ना है और इसमें पाइपिंग लगाना है। ये वाला लेना है और इसमें पाइपिंग लगाएँगे इस तरीके से। अभी देखिए पूरे चार फ्लावर हम बना के इसमें तैयार कर दिए, दो क्रीम कलर में बने हैं और एक ये। तो अभी अगला ये तीन बनाएँगे, एक दो तीन, यानी कि बीच बीच में फिर दो बनेंगे। तो अगला बनाने का तरीका जैसे कि दो वायर लेना है, एक इसमें से एक इसमें से, दोनों में हम मोती डालेंगे। ये देखिए दोनों में हम ये मोती डालेंगे। मोती डालने के बाद में हमें क्या करना है, इस मोती को अच्छे से इसमें सटा देना है और दोनों वायर को खींच के बराबर करना है इस तरीके से, क्योंकि ये तो नीचे ही इसमें डिजाइन बनेगी इस तरीके से। तो अभी तीन वायर हमें अंदर लेने हैं नीचे फूल बनाने के लिए, तो एक में ऐसे पाइपिंग लगाएँगे ऐसे। तो इसी तरीके से तीन वायर इधर से तीन वायर इधर से ये अगला फूल बना देंगे। इसी तरीके से पूरा कंप्लीट करेंगे। अभी देखिए फ्रेंड ये दोनों कंप्लीट होगा। जो ये डिजाइन बनाए थे हम, ये देखिए कंप्लीट होकर कितनी सुंदर लग रही है। इसमें अब ये हम नीचे बेल्स मोती लगाएँगे और जो चार ये रस्सी हम बनाए थे, फर्स्ट में ये रस्सी से स्टार्ट करे थे, तो चार रस्सी देख दो तो इधर हैंग कर ले ऊपर वाले रिंग में हम, और दो हम करेंगे ये नीचे वाली रिंग में इधर, ये दो करेंगे इधर, तो ये अच्छे से हैंग हो जाएगा। तो इसको हैंग करने का तरीका मैं नीचे वाली रस्सी हैंग करके बताती हूँ। ये देखिए इस तरीके से जो है रस्सी हैम बना के पहले तैयार कर रखे हैं। तो हमें क्या करना है, दो वायर इस साइड में लेने हैं, पीछे की साइड में दो रिंग के इधर, और फिर जैसे हर में हम नोट्स लगाते उसी तरीके से इसमें ये नोट्स लगाएँगे ऐसे, ये इस तरीके से। तो ये झूला कितना सुंदर बन के तैयार हो गया।
ये देखिए, एक साइड में हैंग कर दिए, इसी तरीके से हम इस साइड में हैंग करेंगे। जैसे कि दो वायर इसके, ये जो रिंग खाली है, इसका इस साइड छोड़ना है और दो वायर इस साइड लेना है। तो ये देखिए, अच्छे से इसमें फिनिशिंग आ गई बहुत अच्छे से। तो इसमें भी हम इसी तरीके से नोट्स लगाएँगे। अभी देखिए फ्रेंड, ये कंप्लीट हो गया। देखिए इस तरीके से इसको हैंग करना है और रिंग को और इनको कवर कर देंगे जो भी अभी ये है। तो इस तरीके से देख चारों रस्से हम फर्स्ट में बनाए थे, फिर ये दोनों रिंग इसमें ये डिजाइन बन के तैयार हो गए। जो नीचे हमें डिजाइन बनाई थी इसमें बेल्स मोती लगाने हैं। तो बेल्स मोती लगाने का तरीका तो वो सेम होता है, जैसे पहले इसमें मोती डाल दो और फिर बेल्स डाल के और इस तरीके से लाइटर की मदद से इसको चिपका दो। तो ये बी शेप में जैसे ये डिजाइन आई है उसी तरीके से, जैसे ये डिजाइन आई है उसी तरीके से बेल्स मोती की शेप देनी है, ये ऐसे। और इसमें पूरे में बेल्स मोती लगा के ये रिंग को कवर देख इस साइड में मैंने कर लिया, जैसे नोट्स लगाते हर। अभी देखिए फ्रेंड, ये कंप्लीट हो गया मेरा झूला बनके। बहुत सिंपल है, बहुत इजी है इसका बनाने का तरीका। और इसमें सिर्फ एक छोटी रिंग लगती है हैंग करने के लिए और ये दो रिंग लगती है हेड शेप में। और इसकी डिज़ाइन भी कितनी सुंदर बन के आई है और बिल्कुल सिंपल है, इसके में ज़्यादा macrame ज़्यादा ये भी नहीं लगता, बहुत कम लगता है और बिल्कुल सिंपल तरीका है। डिज़ाइन हमने बस ये पीछे वाली बैक साइड में दी है बस। और इसमें तो ये नोट्स नोट्स जैसे सिंपल नोट्स लगते हैं क्योंकि इसमें टेडी हम बैठाएंगे। और देखिए एक ये सामने दी है क्योंकि सामने तो ये सामने से दिखेगा। और इसकी डिज़ाइन ये मोती बेल्स लगा के हम तैयार कर दिए। ये देखिए इस तरीके से बी शेप में हमने मोती लगाया है। और इसमें देखिए टेडी हम बैठा के, ये बड़े से बड़े टेडी बैठा सकते हैं, इसमें छोटा भी बैठा सकते हैं। छोटे अगर बैठाएंगे तो इसमें डिज़ाइन दिखेगी और बड़ा बैठाएंगे तो इसमें डिज़ाइन ढक जाएगी। तो आप जैसा भी, और बहुत सिंपल तरीका है इसका। देख टेडी बैठा के दिखाती हूँ मैं। ये देखिए मेरा बड़ा टेडी है, ये बहुत बड़ा टेडी है, इसमें आप छोटा भी बैठा सकते हो, बिल्कुल छोटा।
में भोजन आदि बाद में ये दोनों भगवान शंकर की भक्ति में लग जाते थे, भगवान शिव के स्मरण में लग जाते थे।
ये देखिए, अगर फ्रेंड आप मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, share करें। फिर भी आपको समझने में कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट करें, मैं फिर से समझाऊंगी अच्छे से। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, मैं जो भी वीडियो डालूँ आपके पास पूछ पाए।
घर में बैठकर आस्था चैनल पर Shiv Mahapuran की।
Thank you.